दोस्तों, स्वागत आपका अपने YouTube channel पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CISF हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का आखिरकार एग्ज़ाम किस मंथ तक होने वाला है। यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि रिटन एग्ज़ाम आपका कब तक हो जाएगा। दोस्तों, उससे पहले अगर आप C I S F H C ministerial, जिसके अंदर आपको थर्टी MOCK TEST bilingual हम प्रोवाइड करवा रहे हैं, और Delhi Police HCM या AWO TPO, ये तीनों टेस्ट सीरीज करंटली रनिंग है। Very very important test series आपके लिए रहेंगी, चाहे वो CISF HCM की हो, Delhi Police HCM की हो या AWO TPO की हो। ये टेस्ट सीरीज जो आपकी है CISF HCM वाली, ये लेटेस्ट टेस्ट सीरीज हमारी रहेगी। 2022 के पैटर्न को ध्यान में रखकर आपके लिए बना दी गई है दोस्तों, ठीक है। आज इसमें नौ MOCK TEST अपलोड कर दिए जाएंगे, ठीक है। आठ MOCK TEST ऑलरेडी अपलोड हैं, नौवां MOCK TEST आज अपलोड कर दिया जाएगा और एग्जाम तक आपको थर्टी MOCK TEST यहाँ पर प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे, ठीक है। ये टेस्ट सीरीज अगर आप एग्जाम में लगा जाते हो तो आपको डेफिनेटली एग्जाम को क्रैक करने में यहाँ पर पूरी पूरी हेल्प मिलने वाली है। और आप सभी को पता है CISF HCM की हमारी वाली टेस्ट सीरीज 2019 से चली हुई है। पहले हम आपको पीडीएफ फॉर्मेट के अंदर प्रोवाइड करवा दें, लेकिन एप्लीकेशन बनवाने के बाद ये भी हमने ऑनलाइन यहाँ पर कर दी है, ठीक है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप बाई कर सकते हैं। Ranker's IQ हमारी एप्लीकेशन का लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर, ठीक है। एचसीएम की कर सकते हैं या AWO TPO, जिसकी भी आप प्रिपरेशन कर, कर रहे हैं उसकी आप यहाँ पर MOCK TEST सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं। आगे आगे इनके प्राइस बढ़ जाएंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। अभी से इन MOCK TEST सीरीज को बाई करके आप रख लो। दोस्तों, आप सभी को पता है पीएसटी आपके चलने वाले हैं दोबारा से। जिन कैंडिडेट्स के पीएसटी आए हुए हैं उनके दोबारा से यहाँ पर पीएसटी का शेड्यूल दिया गया है तेरह सात दो हज़ार बाईस से पाँच आठ दो हज़ार बाईस तक यहाँ पर आपके पीएसटी चलने वाले हैं। कुछ कैंडिडेट्स की प्रॉब्लम थी कि सर हमारे पास मोबाइल नंबर नहीं है, ईमेल नहीं है पुराने वाला, वो गुम हो चुका है। तो यहाँ पर सीआईएसएफ की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी अपडेट आ चुका है कि आप अपना नाम, पिता का नाम, जन्म तिथि या लिंग दर्ज करके अपना जो है पीएसटी या डॉक्यूमेंटेशन दोबारा से चेक कर सकते हैं। अगर आपका दोबारा से पीएसटी आया हुआ है तो आपके सामने आपका पीएसटी का एडमिट कार्ड आ जाएगा। अदरवाइज अगर आपका न्यू अपडेट कमिंग सून दिखा रहा है तो आपको बिल्कुल भी दिक्कत लेने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी है। आपका यहाँ पर डायरेक्ट रिटन एग्जाम होने वाला है, ठीक है। तो आप अपना नेम, डेट ऑफ बर्थ, ठीक है, मेल या फीमेल हो तो ये सब आप एंटर करके अपना एडमिट कार्ड चेक कर सकते हो। अगर आपका पीएसटी और डॉक्यूमेंटेशन दोबारा है तो आपको आपके सामने एडमिट कार्ड देखने को मिलेगा। अगर आपका न्यू अपडेट कमिंग सून आ रहा है तो आपका डायरेक्ट एग्जाम होने वाला है, ठीक है। तो बिल्कुल भी आपको दिक्कत नहीं लेनी है। दोस्तों, आपके जो पीएसटी हैं ये दोबारा से चलने वाले हैं पाँच आठ दो हज़ार बाईस तक, और सीआईएसएफ को दोबारा से सभी का डाटा कलेक्ट करने में कम से कम भी वन मंथ तक का यहाँ पर टाइम लगेगा। फिर आपके सारे सेंटर्स बनाए जाएँ, किन किन सेंटर्स पर CISF HCM की जो आपकी रिटर्न एग्ज़ाम है वो लिया जाएगा। तो ये सारा प्रोसेस करने में, डाटा कलेक्ट करने में और सेंटर्स बनाने में कम से कम भी एक महीने का समय लिया जाएगा, यानी कि 15 नौ 2022 तक आपका यही काम चलेगा। सेंटर्स बनाए जाएंगे और डाटा आपका कलेक्ट किया जाएगा। उसके बाद दोस्तों फिर आपकी रिटर्न एग्जाम डेट यहाँ पर अनाउंस की जाएगी। आप सभी को पता है एक महीने पहले ही CISF के जो ऑफिशियल नोटिस हैं वो लीक हो जाते हैं, ठीक है। तो एक महीने पहले ही आपको यहाँ पर ऑफिशियल नोटिस लीक मिलेगा यूट्यूब चैनल्स पर, लेकिन वो लेट आएगा ऑफिशियल वेबसाइट पर, पहले ही वो लीक हो जाता है। CISF का कोई भी आज तक का कोई भी नोटिस आया है वो पहले लीक हुआ है, बाद में ऑफिशियल वेबसाइट पर आया है, ठीक है। तो आपको कम से कम एक महीने पहले ही जो रिटर्न एग्जाम डेट का नोटिस है वो देखने को मिलने वाला है। अब मैं आपको बता देता हूँ कब तक आपका एग्ज़ाम यहाँ पर होने की पूरी पूरी उम्मीद यहाँ पर रहेगी। दोस्तों आपका जो एग्ज़ाम है 15 अक्टूबर से 15 नवंबर के आसपास यहाँ पर देखने को मिलेगा। 15 अक्टूबर से 15 नवंबर के बीच में आपका ये एग्ज़ाम होने वाला है। डेफिनेटली आपको ये देखने को यहाँ पर मिलने वाला है। तो बिल्कुल भी टाइम आपके पास नहीं है, जुलाई आपका लग चुका है, अगस्त, सितंबर और अक्टूबर के 15 दिन आप मानकर चल सकते हो, ठीक है। तो तीन सवा तीन महीने का आपके पास टाइम है। और दोस्तों कट ऑफ इसकी काफ़ी ज़्यादा हाई जाती है, पिछली बार 86 के आसपास आपकी जनरल की कट ऑफ गई थी, ठीक है। तो आप देख सकते हैं किस लेवल का ये एग्ज़ाम आता है, क्योंकि इजी एग्ज़ाम होता है, एग्ज़ाम आपका इजी होता है, तो इसीलिए जो कट ऑफ है वो काफ़ी ज़्यादा हाई यहाँ पर जाती है। और 2017 के कंपैरिजन में 2019 में ये कट ऑफ कुछ ना कुछ यहाँ पर आपको इंक्रीमेंट देखने को मिलेगी। ये स्कोर आपका तभी इंप्रूव होगा जब आप ज़्यादा से ज़्यादा MOCK TEST लगाओगे, और आपको यहाँ पर MOCK TEST के अंदर अपना टारगेट हमेशा रखना 90 का, ठीक है। 90 का स्कोर करके आपको MOCK TEST लगाने हैं। हर एक MOCK TEST के अंदर आपको 90 का टारगेट यहाँ पर रखना है, तभी आप वहाँ पर सिलेक्ट हो पाओगे, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा MOCK TEST लगाइए, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए। हम आपको अच्छे वाले MOCK TEST और पैटर्न पर आधारित MOCK TEST प्रोवाइड करवा रहे हैं हमारे वाली एप्लीकेशन पर, तो लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर। तीन सवा तीन महीने फुल रिवीजन बिठा दो अपना, लूसेंट पढ़ लो, ठीक है। इसके अंदर कुछ ज़्यादा डिटेल के अंदर जीके नहीं आती है। 2 या 3 महीने का आपको यहाँ पर करंट अफेयर देखने को मिलेगा ज़्यादा से ज़्यादा, या 6 महीने का मान के चलो, 2 या 3 क्वेश्चन आपको मैक्सिमम करंट अफेयर्स के देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो आपको करंट अफेयर में भी दिक्कत यहाँ पर लेने की जरूरत नहीं कि भाई बहुत ज़्यादा ही करंट अफेयर इसके अंदर आएगा, ठीक है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। 2 या 3 क्वेश्चन आपको मैक्सिमम 3 4 5 6 महीने करंट अफेयर पढ़ने से यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। और आपको MOCK TEST के अंदर लेटेस्ट करंट अफेयर देखने को मिलेगा, पुराने वाला करंट अफेयर देखने को नहीं मिलेगा। हमने अपडेट कर दिया है 2022।
का करंट अफेयर ही आपको यहाँ पर MOCK TEST के अंदर देखने को मिलने वाला है। ठीक है, तो आपको बिल्कुल भी देर यहाँ पर नहीं करनी है, ज़्यादा से ज़्यादा अपनी प्रैक्टिस करके और अब की बार CISF HCM के अंदर सिलेक्शन आपको लेना है। 15 अक्टूबर से 15 नवंबर के बीच में आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। ठीक है, पूरे पूरे चांसेस आपके यहाँ पर बन रहे हैं। इससे ज़्यादा डिले अब नहीं हो पाएगा क्योंकि 2019 की वैकेंसी है, काफ़ी ज़्यादा पहले ही ये लेट हो चुकी है। अब सीआईएसएफ के पास ओनली एक ही आपकी भर्ती बची हुई है CISF HC minister की। अब उसका पूरा फोकस यहाँ पर रहेगा कि जल्द से जल्द एचसी मिनिस्टर की वैकेंसी है उसको यहाँ पर फिलअप कर दिया जाए, क्योंकि स्टाफ की यहाँ पर बहुत ज़्यादा कमी सीआईएसएफ के पास हो रही है। तो दोस्तों आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।